Good morning class third. तो बच्चों सब्जेक्ट है आपका SST, so please open your SST book. और इसमें हम पढ़ रहे थे Indian Village. इसमें आज मैं आपको करवाने जा रही हूँ इसके क्वेश्चन आंसर, ठीक है। तो इसको आप देख लीजिए कॉपी में। फर्स्ट है आपका क्लास थर्ड, सब्जेक्ट है आपका SST, डेट है 17 दिसंबर 2020, लेसन नेम है Indian Village, ठीक है। ये हम पढ़ चुके हैं। इसमें भी मैंने कुछ क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं, वही आपने लर्न करने हैं। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन मैंने लिया है, what are the basic needs of the people living in villages. जो लोग गाँव में रहते हैं उनकी जो आम ज़रूरतें हैं, उनकी बेसिक जो ज़रूरत है वो क्या-क्या है। तो बेसिक जो नीड्स हैं वो देख लीजिए क्या है। The the basic needs of the people living in villages are, जो लोग गाँव में रहते हैं उनकी बेसिक नीड्स हैं सेफ ड्रिंकिंग वाटर, साफ पानी, इलेक्ट्रिसिटी बिजली, रोड सड़कें, स्कूल, स्कूल बच्चों के लिए पढ़ने के लिए, एंड हेल्थ सेंटर जहाँ वो अपनी बीमारियों का इलाज करा सके। तो it's very easy to learn, okay. Second है who heads the gram panchayat. Gram panchayat का जो, अ, प्रधान होता है, मुखिया होता है, वो कौन होता है? तो आंसर देखिए, अ सरपंच और प्रधान हेड्स द ग्राम पंचायत। जो, अ, ग्राम पंचायत का हेड कौन होता है? सरपंच या फिर प्रधान, जिसे सरपंच कहते हैं या फिर प्रधान कहते हैं, वही ग्राम पंचायत का मुखिया होता है, ओके। तो फर्स्ट क्वेश्चन मैंने लिया है, सेकंड क्वेश्चन मैंने लिया है और मैंने सीधे फिफ्थ क्वेश्चन आपके लिए सेलेक्ट किया है। What are the duties of gram panchayat. जो ग्राम पंचायत होती है उसकी ड्यूटी क्या होती है? तो देखिए, Gram panchayat looks after the needs of the people and the area. लोगों की ज़रूरतों के नीड्स का ख्याल रखते हैं ग्राम पंचायत, देख रेख करते हैं। They keep the town clean, जो शहर है, जो गांव है उसको साफ सफाई। ड्रेन्स प्रॉब्लम अगर कोई है, नाली की कोई दिक्कत है तो उसका। क्लीन ड्रिंकिंग वाटर, सभी लोगों के लिए साफ पानी मिले। Looks after roads and build new roads. Look, looks after roads, सड़कों का निर्माण करना या अगर सड़कें, नई सड़कें बनाने का निर्माण करना, अगर सड़कों में कोई दिक्कत है तो उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करना, यही ग्राम पंचायत की ड्यूटीज़ होती हैं, ओके। तो केवल इतने ही क्वेश्चन मैंने आपके लिए सेलेक्ट किए हैं इस लेसन से, आपने सिर्फ इतना ही लर्न करना है, ठीक। तो इसे करिए भी, लिखिए भी, लर्न भी करिए, ओके।